जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। तो अब हम नेक्स्ट टाइप पढ़ने वाले हैं Factors number system में, और Factors के बारे में मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत आपको जानकारी होगी, नहीं होगी तो हम आपको थोड़ा सा बताते हैं कि क्या होता है फैक्टर, क्या होता है आपका मल्टीपल, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है, क्वेश्चन फैक्टर से कैसे आते हैं, कैसे कैसे सवाल आपके पेपर में बनते हैं, उन्हें कैसे सॉल्व करना होता है। सबसे पहले दो बात होती है किसी भी संख्या को लेकर, एक होता है हमारा फैक्टर और दूसरा होता है हमारा मल्टीपल, समझिएगा, ठीक है। एक होता है फैक्टर और दूसरा क्या होता है हमारा मल्टीपल होता है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर कि मैंने कोई संख्या लिखा, जैसे मानो यहाँ पर मैंने संख्या लिखा छः। अब ये जो छः है ना, जिस जिससे ये कट जाएगा वो इसका क्या है, फैक्टर है। जैसे मानो आपका छः जो है वो वन से डिवाइड हो गया यहाँ पर, तो ये फैक्टर वन भी इसका है, ठीक है। छः जो है वो दो से भी डिवाइड होता है, छः तीन से भी डिवाइड होता है, छः छः से भी डिवाइड होता है। तो ये सारे के सारे किसके फैक्टर हैं, तो छः के फैक्टर हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर मल्टीपल की। तो मल्टीपल का मतलब यहाँ पर ये हो गया कि छः को किसी संख्या से गुना किया जाए और यहाँ पर कोई वैल्यू आ जाए तो वो सारे मल्टीपल हैं। यानी छः का पहाड़ा, छः का यहाँ पर मल्टीपल, छः एकम छः, छः दूनी बारह, छः तिरके अट्ठारह, छः चौके चौबीस, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, मल्टीपल होते हैं, ठीक है। तो इसको हम फैक्टर बोलते हैं। जिससे ये संख्या कट जाती है वो फैक्टर होता है, और जिससे ये आ, मल्टीप्लाई करने पर आगे जो भी एक सीरीज मिलती है उसको हम मल्टीपल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक और बात ध्यान दीजिएगा, फैक्टर जो होता है वो कभी भी संख्या से छोटा होता है और मल्टीपल जो होता है वो संख्या से क्या होता है, हमेशा बड़ा होता है, ठीक। अब एक और बात जानते हैं यहाँ पर, चूंकि हमें जो टॉपिक पढ़ना है वो फैक्टर पढ़ना है, तो फैक्टर से संबंधित काफ़ी सारे हमें पॉइंट पढ़ने हैं। जैसे मानो कोई भी संख्या है तो उसके कितने फैक्टर होंगे, उसमें कितने इवन फैक्टर होंगे, किसमें उतने ऑड फैक्टर होंगे, उन सभी Factors को जोड़ा जाएगा तो क्या आएगा, उन सभी इवन Factors को जोड़ा जाएगा तो क्या आएगा, उन सभी ऑड Factors को जोड़ा जाएगा तो क्या आएगा, सभी Factors को मल्टीप्लाई किया जाएगा तो क्या आएगा। तो एसएससी जो क्वेश्चन जनरली पूछती है वो इन्हीं आधार पर पूछती है। जैसे मानिए यहाँ पर छः है, ठीक है, तो छः के यहाँ पर कितने फैक्टर हैं, तो एक दो तीन और चार। तो अगर ये पूछा जाए कितने फैक्टर हैं तो चार फैक्टर हैं। अगर हमसे ये पूछे कितने इवन फैक्टर हैं तो एक और दो, दो इवन फैक्टर हैं। कितने ऑड फैक्टर हैं तो दो ऑड फैक्टर हैं। अगर हमसे ये पूछा जाए कि सभी फैक्टर का जोड़ कितना होगा तो छः तीन नौ दो ग्यारह और एक बारह, बारह हो जाएगा। सभी ऑड फैक्टर का सम कितना होगा तो तीन और यहाँ पर एक चार हो जाएगा, और इवन फैक्टर का सम छः और दो आठ हो जाएगा। सभी फैक्टर को मल्टीप्लाई करने पर कितना मिलेगा तो छः तिरके अट्ठारह दूनी छत्तीस मिलेगा यहाँ पर। तो यानी ये छोटी संख्या थी तो हमने बड़े आसानी से पकड़ लिया, लेकिन अगर सोचो बड़ी संख्या हो तो हम कैसे करेंगे।
जैसे मानो 532 दे दे और बोले 532 के जितने फैक्टर हैं वो बताइए, ठीक है। तो उनके बारे में हम थोड़ा जानते हैं। तो जैसे मानिए कोई भी हम एक संख्या लिखते हैं, जैसे मानो मैं अभी छोटा सा एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मानो मैं यहाँ 24 ले रहा हूँ और 24 के बारे में हम थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं कि इससे सवाल क्या-क्या पूछा जाता है, कितना पूछा जाता है और उसको हम बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं। सबसे पहले अगर हम 24 लिख रहे हैं ना, तो इस 24 का इसका प्राइम फैक्टर में लिखेंगे, यानी कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप 24 को ऐसे लिख दोगे कि 24 बराबर आठ इंटू तीन, नहीं है, गलत है, ठीक है। ये फैक्टर के मायने से गलत है। 24 बराबर छः इंटू चार, ये भी गलत है। कभी भी अगर हम किसी भी संख्या को लिख रहे हैं तो हम उसके प्राइम फैक्टर में लिखेंगे। जैसे मानिए ये हमारा 24 है, तो 24 को हम कॉन्टिन्यूसली भाग करते जाएंगे। दो से भाग करेंगे 12 बार में, फिर दो से भाग करेंगे छः बार में, दो से भाग करेंगे तीन बार में, तीन से भाग करेंगे एक बार में। यानी अगर हमें 24 को लिखना भी होगा तो हम ऐसे लिखेंगे, दो कितनी बार आया है तीन बार, तो हम लिखेंगे ये दो का पावर तीन है इंटू तीन कितनी बार आया है एक बार, तो तीन का पावर एक है। यानी कभी भी किसी भी संख्या को अगर हमें लिखना होता है, कभी भी किसी भी संख्या को यदि हमें लिखना होता है तो हम उसको प्राइम नंबर के पावर में लिखते हैं। दो प्राइम नंबर है, तीन प्राइम नंबर है, पांच प्राइम नंबर है, सात प्राइम नंबर है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि हम किसी कॉन्सोनेंट के पावर में उसको डिनोट कर रहे हैं, चार के पावर में लिख रहे हैं, ऐसा नहीं है। प्राइम नंबर के पावर में लिखा जाएगा। अब जब आपने यहाँ प्राइम नंबर के पावर में लिख दिया तो सारा गेम यहीं पर खत्म हो गया। सबसे पहला पॉइंट जैसे आपसे पूछेगा, और वो आपसे यहाँ पर ये पूछेगा कि नंबरoffactor कितने हैं, numberoffactor कितने हैं। तो आप यहाँ बोलोगे कि सर देखो यहाँ पर नंबरoffactor हमें निकालना है, तो यहाँ पर इसके पावर में एक और एक बढ़ा दो। जैसे यहाँ पावर में तीन है ना, तो पावर में तीन में एक बढ़ा दो, फिर मल्टीप्लाई। यहाँ पावर में एक है तो एक में एक बढ़ा दो, यानी हर पावर में एक बढ़ाकर गुना कर देना होता है और वो हमारा नंबरoffactor दे देता है। यानी चार इंटू दो कितना हो जाता है तो आठ हो जाता है। यानी टोटल फैक्टर कितना हो जाएगा तो आठ हो जाएगा। टोटल फैक्टर कितना हो जाएगा तो आठ हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए, अगर मान लीजिए यहाँ पर कल के दिन ये पूछता है कि नंबर ऑफ इवन फैक्टर कितना है, नंबर ऑफ इवन फैक्टर कितना है, तो इवन संख्या के पावर में, यानी जो यहाँ पर जैसे दो इवन है और तीन ऑड है, तो दो के पावर में इंक्रीज नहीं करेंगे, उसको एज इट इज रहने देंगे। यहाँ पर तीन था तो तीन ही रहने देंगे, उसमें कोई इंक्रीमेंट हम नहीं करेंगे, और बाकी जितनी भी संख्या बच जाएंगे उनके पावर में एक बढ़ा देंगे। जैसे एक है तो इसमें एक बढ़ा दिया, यानी यहाँ पर कितने फैक्टर हो जाएंगे तो छः फैक्टर हो जाएंगे। समझ में आ रहा है बात यहाँ पे। अब हमें नंबर ऑफ ऑड फैक्टर लेना है, तो ऑड फैक्टर का लेना है तो दो जो होता है वो कैसा नंबर है, इवन नंबर है। हम काउंटिंग किसकी कर रहे हैं, ऑड की कर रहे हैं, तो हम काउंटिंग ऑड की कर रहे हैं तो इवन संख्या के पावर को हम नहीं लेंगे, ऑड संख्या के पावर को लेंगे। ऑड संख्या का पावर एक है और हमें पता है पावर में एक बढ़ा देना होता है, तो एक में एक बढ़ा देंगे यानी कितना आ जाएगा दो। इसलिए आप ऐसा भी कह सकते हैं कि टोटल नंबरoffactor आठ है, वो बराबर होगा number of odd factor plus number of even factor के।
ठीक है, तो अभी हम आपको सिर्फ बता रहे हैं नंबरoffactor निकालते कैसे हैं। जैसे मानिए आपको एक और एग्जांपल ले लीजिए, आप मान लीजिए कि आप ये कह रहे हैं सर 520 है, ठीक है। अब 520 के यहाँ पर कितने फैक्टर होंगे, तो सबसे पहले 520 के यहाँ पर क्या करोगे, या 520 के जगह मानो यहाँ पर जो है 420 है, 420 को आपका बताना है कि इसके कितने फैक्टर होंगे, तो 420 लिखो। अब एक बच्चा 420 को भाग करते चला जाएगा, दूसरा बच्चा अपने दिमाग में ये सोचेगा कि देखो जो जीरो बनता है ना, तो जीरो बनाने के लिए दो की आवश्यकता होती है और पाँच की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो हमने जीरो का फैक्टराइजेशन कर दिया। अब बच गया बयालीस, फोर्टी टू, फोर्टी टू का फैक्टराइजेशन करो। फोर्टी टू कैसे आता है, तो सात इंटू छः से आता है, सात इंटू छः से आता है, सात प्राइम नंबर है लिख दिया, छः को और तोड़ो तो छः को तोड़ोगे तो दो इंटू तीन में टूटेगा, ठीक है, यानी बोलोगे सर दो इंटू तीन में। यहाँ पर मेरे कहने का मतलब क्या है, देखो यहाँ पर देखो क्या है, बयालीस है, तो बयालीस के लिए लिखेंगे तो बोलेंगे सर बयालीस के लिए सेवन इंटू सिक्स लिखेंगे, ठीक। उसके बाद जीरो के लिए क्या लिखेंगे, तो जीरो के लिए टू इंटू फाइव लिखेंगे। फर्दर ये सात है तो सात रहने दो, ये छः है तो इसको दो इंटू तीन लिख दो क्योंकि प्राइम नंबर में तोड़ना है, इंटू दो इंटू पाँच। अब यहाँ देखो तो दो का पावर कितनी बार है, दो बार है, तो यहाँ दो का पावर दो आ जाएगा। तीन कितनी बार है, एक बार है, तो तीन एक बार आ जाएगा। पाँच कितनी बार है, एक बार है, तो पाँच एक बार आ जाएगा। सात कितनी बार है, एक बार है, तो सात एक बार आ जाएगा। इस तरीके से करके हमने यहाँ पर क्या कर दिया, सारे फैक्टर यहाँ पर हमने लिख दिया, ठीक है, सारे फैक्टर टोटल, यानी ये जो 420 का निर्माण हुआ है ये कैसे हुआ है ये हमने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ बात करते हैं नंबरoffactor को लेकर। तो numberoffactor में क्या करते हैं बच्चों, पावर में एक एक बढ़ाकर मल्टीप्लाई कर देते हैं। दो में एक बढ़ाया तो तीन हो गया, एक में एक बढ़ाया तो दो हो गया, एक में एक बढ़ाया तो दो हो गया, एक में एक बढ़ाया तो दो हो गया, यानी तीन इंटू दो छः, छः इंटू दो बारह, बारह इंटू दो कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। क्लियर है ये बात यहाँ पे, बहुत शानदार। अब अगर मानिए कि हमें यहाँ पर नंबर ऑफ इवन फैक्टर पता करना हो, तो हमेशा मेरी बात को ध्यान रखना, इवन वाले के पावर में नहीं बढ़ाते हैं, इवन वाले के पावर को ऐसे ही रहने देते हैं। जैसे यहाँ दो का पावर था तो इसको दो रहने देंगे, एक नहीं बढ़ाएँगे, इसको तीन नहीं करेंगे, ऐसे ही रहने देंगे और बाकी सब में एक एक बढ़ा देंगे। वन वाले में एक बढ़ा देंगे दो हो जाएगा, वन वाले में एक बढ़ा देंगे दो हो जाएगा, वन वाले में एक बढ़ा देंगे दो हो जाएगा। दो इंटू दो चार इंटू दो आठ इंटू दो सोलह, यानी टोटल कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा हमारा। क्लियर है ये बात यहाँ पे। अब नंबर ऑफ ऑड फैक्टर चाहिए, नंबर ऑफ ऑड फैक्टर चाहिए, तो ऑड फैक्टर में हम यहाँ दो का कितना पावर है उसको लेते ही नहीं है, ठीक है, छोड़ देते हैं। तो इसको गोली मारो, बाकी सबको ले लो, यानी वन में एक इंक्रीज करो दो आ जाएगा, वन में इंक्रीज करो दो आ जाएगा, वन में इंक्रीज करो दो आ जाएगा, यानी हो जाएगा आठ। तो चौबीस बराबर सोलह जमा आठ, ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल होता है। और क्या होता है कि अगर आपको नंबरoffactor निकालना हो तो सब में एक एक पावर बढ़ाकर मल्टीप्लाई कर दो, इवन वाला निकालना हो तो दो में मत बढ़ाना, बाकी सब में बढ़ा के मल्टीप्लाई कर दो। ऑड निकालना होगा तो यहाँ पर इवन को मत लेना, बाकी सबको मल्टीप्लाई कर दो। आप में से अगर कोई रीज़न भी पूछेगा कि सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो तो मैं आपको रीज़न भी बता सकता हूँ। हर चीज़ का एक रीज़न होता है, बट यहाँ पर जो है अगर हम उतना डिटेल में चले गए फिर तो हम यहाँ पर मेंस के लिए पढ़ पाएंगे। बट एक छोटा सा मैं आपको बता दे रहा हूँ एक एग्जाम्पल। देखिए हर चीज़ का एक रीज़न होता है, लेकिन डिपेंड करता है आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं। अभी आप थ्योरी में उतना घुसेंगे ना तो आपका पूरा का पूरा पेपर या पूरा क्वेश्चन अभी मेरा कराना इनकम्प्लीट हो जाएगा। तो कुछ कुछ बातों का ध्यान दीजिए, कुछ जहाँ मैं सीधा बताऊँगा आप उनको सीख लेना, यूँ समझना उसका कुछ रीज़न है, ठीक है। और बाकी जहाँ पर अगर आपको लगे कि हाँ कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। जैसे ऐसा हम क्यों करते हैं उसके पीछे का भी एक रीज़न है, और रीज़न यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा आसान भाषा में समझाता हूँ। मान लीजिए कि हम यहाँ पर कोई एक संख्या लेते हैं और कोई संख्या लेते हैं दो तीन के छः पच्चीस तीस। मान लीजिए कि हम यहाँ पर ले रहे हैं साठ ले रहे हैं, साठ नाम की एक कोई संख्या ले रहे हैं। अब ये साठ नाम की जो संख्या ले रहे हैं तो साठ का फैक्टर हम कितना करते हैं, तो साठ को हम पंद्रह इंटू चार करते हैं। चार का मतलब दो का स्क्वायर और पंद्रह का मतलब तीन इंटू पाँच हो जाता है, हो जाता है कि नहीं हो जाता है, ठीक है। या साठ के जगह पर मान लीजिए हम कोई दूसरी संख्या यहाँ ले रहे हैं और कितना ले रहे हैं तो चालीस ले रहे हैं। तो चालीस हम कैसे बनाते हैं, तो चालीस हम बनाते हैं आठ इंटू पाँच से, आ, या फिर चालीस के जगह मैं आपको बहत्तर लेके बताता हूँ। चलो बहत्तर लेके बताता हूँ, ये लो बहत्तर। अब बहत्तर हमारा कैसे बनता है, तो आठ इंटू नौ से बन रहा है, यानी दो का क्यूब इंटू तीन का स्क्वायर से बन रहा है। बहत्तर कैसे बनता है, तो नौ अठे बहत्तर, नौ को हम तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं और आठ को हम दो का क्यूब लिख सकते हैं। यानी असल में हम यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, तो दो का क्यूब इंटू इतना। इसके हम ज़रा numberoffactor देखते हैं, तो numberoffactor देखेंगे तो क्या बोलेंगे, तीन में एक बढ़ा दो चार हो जाएगा, दो में एक बढ़ा दो तीन हो जाएगा, यानी टोटल फैक्टर कितने होंगे, टोटल फैक्टर बारह होंगे। कुल मिलाकर कितने फैक्टर होंगे, बारह फैक्टर होंगे। अब ज़रा यहाँ पर देखना, बारह फैक्टर होंगे ना, इन बारह फैक्टर को हम एक बार रफ तरीके से लिखते हैं अपने तरीके से। बहत्तर का निर्माण तो बोलोगे सर एक इंटू बहत्तर होता है, और बहत्तर कैसे बनता है, तो दो से छत्तीस को गुना करने पे बनता है। फिर तीन से कितनी बार में बनता है, चौबीस बार में। चार से कितनी बार में बनता है, अठारह बार में। छः से कितनी बार में बनता है, बारह बार में। आठ से कितनी बार में बनता है, नौ बार में। दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह, यही वो बारह के बारह फैक्टर है। लेकिन इन बारह के बारह Factors को आप शॉर्ट में निकाल पाओगे कैसे? आप यहाँ देखो दो का पावर कितना गया है, दो का पावर तीन तक गया है, तो आप यहाँ पर साइड में लिख दो दो का पावर तीन है तो सबसे पहले दो का पावर जीरो लिखो, दो का पावर एक लिखो, दो का पावर दो लिखो, दो का पावर तीन लिखो। फिर यहाँ तीन का पावर दो गया है तो तीन का पावर जीरो लिखो, तीन का पावर एक लिखो, तीन का पावर यहाँ दो लिखो। ये आपने लिख दिया यहाँ पे।
एकदम ज़ीरो से शुरुआत करनी है। और ऐसा इसीलिए करना है ताकि आप देखते चलो, आप यहाँ हर एक फैक्टर को वेरीफाई कर पाओगे। आपको पता है किसी भी संख्या का पावर ज़ीरो यानी कितना होता है, वन होता है। अगर हम दो का पावर ज़ीरो लिख रहे हैं यानी ये कितना है, तो कहीं ना कहीं वन है। और अगर हम तीन का पावर ज़ीरो लिख रहे हैं यानी कितना है, वन है। अब फैक्टर कैसे बनता है वो देखते चलो। पहली बार इस वन को वन से गुना करना होता है, फिर वन को तीन से गुना करना होता है, फिर वन को नाइन से गुना करो, ठीक है। तो यानी वन इंटू वन वन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर कंप्लीट हो गया। आप एक को तीन से गुना करोगे तो देखो ये तीन भी आ गया। आप इस एक को नौ से गुना करोगे तो आपका कितना आ गया यहाँ पर, ये नौ भी आ गया। उसी तरीके से अब आप यहाँ किसको पकड़ो, तो अब आप यहाँ दो को पकड़ो। दो से एक बार में गुना करो, दो से तीन बार में गुना करो और दो से नौ को गुना करो। दो का एक गुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे दो का एक गुना दो हो जाएगा सर। दो को तीन के साथ गुना करोगे तो छः हो जाएगा, ठीक है। और दो को यहाँ पर नौ के साथ गुना करोगे तो अठारह हो जाएगा। सेम तरीके से यहाँ दो का स्क्वायर है, ये चार है, तो चार है तो आप चार को एक से गुना करो, चार को तीन से गुना करो, चार को नौ से गुना करो। चार एकम चार, चार तीन के बारह, चार नवा छत्तीस, चार बारह छत्तीस, ये हमारा चार आ गया, ठीक है, ये हमारा बारह आ गया और ये हमारा छत्तीस आ गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं आठ को लेकर। आठ से देखो, आठ से एक बार में आठ, आठ तिरके चौबीस हो गया, आठ नवा बहत्तर हो गया, आठ चौबीस और बहत्तर, ये हमारा आठ आ गया, ये हमारा चौबीस आ गया, ये हमारा बहत्तर आ गया। हमारे सारे के सारे फैक्टर आ गए यहाँ पर इस कॉम्बिनेशन की वजह से। तो असल में बैकग्राउंड में काम जो होता है वो इस कॉम्बिनेशन से होता है। अब यही कॉम्बिनेशन हमें बताता है कि यहाँ पर टोटल Numberoffactor होंगे कैसे। और इस कॉम्बिनेशन का ये देखो, ये जो मैं आपको इतना लिख रहा था ना, उसका ये प्रूफ था। अब प्रूफ मैं आपको बताता हूँ कैसे है। हमने आपको लॉजिक क्या दिया था Numberoffactor निकालने का, तो हमने यहाँ पर ये कहा था कि पावर में एक बढ़ाना और पावर में एक बढ़ाना और फिर गुना करना। क्यों कहा था मैंने? क्योंकि यहाँ आपको दो के तीन पावर दिख रहे हैं, बट असल में यहाँ पर कितने पावर हैं तो चार हैं। क्यों? क्योंकि एक दो का पावर जीरो भी इंक्लूडेड है, इसीलिए यहाँ पर टोटल कितने हो गए तो चार हो गए। यहाँ पर आपको तीन का पावर दो दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर असल कितने हैं तो तीन है। क्यों? क्योंकि एक तीन का पावर जीरो भी है। इसीलिए हर संख्या में उसका एक जीरो पावर भी इंक्लूडेड होता है, जिसको हम इग्नोर करके चलते हैं। लेकिन जब Numberoffactor काउंट करते हैं तो इसीलिए इस पावर में हम एक बढ़ाकर तब गुना करते हैं। तो ये यहाँ पर लॉजिक होता है Numberoffactor निकालने का। अब यहाँ हम बात करते हैं, ठीक है, अब यहाँ हम बात करते हैं किसके बारे में, तो Numberoffactor के अलावा हम बात करेंगे नंबर ऑफ इवन फैक्टर के बारे में। अब इवन फैक्टर की जब हम बात करते हैं बच्चे, तो इवन फैक्टर में कहानी ऐसी होती है, गौर से देखना। इवन फैक्टर के लिए थोड़ा पानी ला दीजिए ग्लास। इवन फैक्टर के लिए क्या होता है, क्या वन इवन है? नहीं है मेरे भाई। वन को किसी के साथ भी गुना करोगे ना तो इवन नहीं आएगा, वन ऑड है। और ऑड को किसी भी संख्या, जैसे वन को आप वन के साथ करो, वन को तीन के साथ करो या वन को नौ के साथ करो, तो ऑड ही देगा, इसीलिए इसको हम नहीं इंक्लूड करते हैं। यानी अगर दो के पावर चार पावर है ना, तो उसका एक पावर हम नहीं लेते हैं, ठीक है। हम उसके कितने पावर लेते हैं, तो तीन पावर लेते हैं।
इसीलिए हम दो में क्या करते हैं, पावर को नहीं बढ़ाते हैं, दो का जितना पावर होता है उतना ही लिखते हैं। उसमें एक पावर बढ़ाने का मतलब है दो के पावर ज़ीरो को भी लेना, और दो का पावर ज़ीरो जो होता है मेरे भाई वो एक और संख्या होती है, इवन संख्या नहीं होती। हम काउंटिंग कर रहे हैं इवन फैक्टर की, तो हम ऑड को कैसे ले लें, ठीक है। इसीलिए हम यहाँ पर दो के पावर को नहीं बढ़ाते हैं और बाकी सब के पावर को बढ़ाते हैं, क्योंकि इवन को किसी से भी मल्टीप्लाई कर लो तो आना तो क्या है, इवन ही है, इसलिए यहाँ पर हो गया। अब बात करते हैं नंबर ऑफ ऑड फैक्टर की, कि ऑड फैक्टर की कहानी क्या होगी। तो ऑड फैक्टर में थोड़ा सा आप एक बात को समझिएगा, आप किसकी काउंटिंग करने की इच्छा रखते हैं, ऑड की काउंटिंग की इच्छा रखते हैं, ठीक है। तो ऑड की काउंटिंग करने की इच्छा रखते हैं तो क्या आप इवन संख्या से ऑड को मल्टीप्लाई करके ऑड लेकर आ पाएंगे? कभी नहीं लेकर आ पाएंगे। यानी जब आप ऑड की काउंटिंग कर रहे हैं तो आप इवन को मत काउंट करिए, यानी आप दो के किसी भी पावर को मत लीजिए, क्योंकि अगर आपने दो ले लिया तो दो को किसी से भी गुना करोगे तो आपका ऑड ही आना है, ठीक है, आपका इवन आना है। इसीलिए आप यहाँ पर दो को मत लीजिए, सिर्फ आप ऑड को काउंट करिए। इसीलिए मैंने कहा था जब ऑड की काउंटिंग होती है तो दो के पावर को नहीं लेते हैं, बाकी सब के पावर को लेते हैं। इसीलिए आप दो के पावर को छोड़कर बाकी सब के पावर में एक बढ़ा दीजिए और ये हमारा तरीका हो जाता है। तो ये तरीका क्या था हमारा अब तक Factors निकालने का। मुझे लग रहा है कि क्लियर हुआ होगा आप लोगों को ये पॉइंट कि कैसे हम Factors को निकालते हैं। अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि इन Factors का सम कैसे निकालना होता है। समझिएगा मेरी बात को, इन Factors का क्या सम कैसे निकालना होता है, यही एग्जाम्पल पे बताएंगे, ठीक है। अब मुझे लग रहा है नंबरoffactor आप समझ गए। अब आ जाइए सम ऑफ फैक्टर पे। ये जहाँ जहाँ ये पॉइंट लिखे थे ना, इन सब जगह को हटाइए, सम ऑफ फैक्टर लिखते हैं, सम ऑफ फैक्टर। आप यहाँ देखिए कि दो का पावर कितना है, तीन है। दो का पावर तीन का मतलब शुरुआत कहाँ से हुआ होगा, तो दो का पावर ज़ीरो हुआ होगा, एक हुआ होगा, दो हुआ होगा, तीन हुआ होगा। तो इन सबको जोड़ोगे कि नहीं जोड़ोगे, तो बोलोगे हाँ सर, यानी दो का पावर ज़ीरो, दो का पावर एक, ठीक है। तो दो का पावर ज़ीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन। उसी तरीके से तीन का पावर कहाँ तक है, दो तक है, तो तीन का पावर पहले ज़ीरो आया होगा, तीन का पावर एक आया होगा, तीन का पावर दो आया होगा, और इनको हम गुना करते हैं। बोलोगे क्यों, देखो ये सारे फैक्टर हैं, आप इन्हीं का तो सम निकालना चाहते हो। सम ऑफ फैक्टर का मतलब क्या होता है, जितने भी फैक्टर होते हैं उनका सम करना। और यहाँ पर आप देखो तो उन्हीं का सम कर रहे हो। दो का पावर ज़ीरो कितना होता है, एक होता है। दो का पावर एक दो होता है, दो का पावर दो चार होता है, दो का पावर तीन आठ होता है। इन सबको जोड़ो और इनके साथ गुना कर दो, आपका सम ऑफ फैक्टर आ जाएगा। यानी कभी भी सम ऑफ फैक्टर निकालना हो तो कोई संख्या का पावर अगर तीन है तो दो का पावर ज़ीरो प्लस दो का पावर वन प्लस दो का पावर दो, माने जितना भी पावर हो ना, तो पावर ज़ीरो से लेकर उस पावर तक जोड़ना होता है, फिर मल्टीप्लाई।
फिर अगली संख्या की जहाँ तक पावर हो तो पावर ज़ीरो से लेकर वहाँ तक उसको जोड़ दो। इस तरीके से हम निकालते हैं। तो आप यहाँ बोलेंगे, सर ये आठ, चार, बारह बारह और दो, चौदह चौदह और एक कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा। नौ, तीन, बारह और एक तेरह हो जाएगा। पंद्रह इंटू तेरह, पंद्रह तीन पैंतालीस के पाँच चार आठ में एक सौ पंचानवे हमारा टोटल आ जाएगा। आप इन सबको जोड़कर देखो आंसर हमारा कितना आएगा? वन नाइन्टी फाइव आएगा। क्लियर है? अब आ जाइए यहाँ पर। सम ऑफ फैक्टर के बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा हो गया इसमें सम ऑफ इवन फैक्टर, कि आपको यहाँ पर इवन फैक्टर को काउंट करना होगा। अब आप मुझे बताइए, ठीक है, आप मुझे बताइए यहाँ पर कि क्या हम इवन संख्याओं को ले रहे हैं। देखिए सम ऑफ इवन फैक्टर, देखिए सम ऑफ इवन फैक्टर यानी जितने भी यहाँ इवन Factors हैं उनको जोड़ने पर क्या मिलेगा, ठीक है। तो कैसे उसको कैलकुलेट करेंगे? मैंने आपको क्या कहा था, याद करिए जब आप इवन Factors निकालते थे तो क्या आप दो के पावर को बढ़ाते थे? नहीं बढ़ाते थे। आप दो के पावर को वैसे ही रहने देते थे जैसा वो था, यानी अगर पावर तीन है तो पावर तीन तक ही रहने देते थे। तो इसीलिए हम यहाँ पर दो के पावर ज़ीरो को नहीं लिखते हैं। क्यों? क्योंकि दो का पावर ज़ीरो इवन नहीं होता है, ऑड होता है। यानी अगर हमें इवन फैक्टर का सम करना है ना तो हम दो का पावर वन लेंगे, दो का पावर दो लेंगे और यहाँ दो का पावर तीन लेंगे, लेकिन दो का पावर ज़ीरो नहीं लेंगे। और ये सिर्फ और सिर्फ कहानी किसके लिए होगी साबित? तो ये सिर्फ और सिर्फ कहानी आपको इवन के लिए होगी। बाकी यहाँ पर तीन का पावर जितना है ना, तीन का पावर दो है तो तीन का पावर क्या लो, तो तीन का पावर ज़ीरो भी ले लो, तीन का पावर एक भी ले लो, तीन का पावर दो भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक, आठ चार बारह और यहाँ पर हो जाएगा, देखो आठ चार बारह और दो कितना हो जाएगा, बारह दो चौदह हो जाएगा। नौ तीन बारह और एक कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। इनको गुना करो, चौदह तीन बयालीस का दो चार हाथ में, चौदह कम चौदह और चार अट्ठारह, वन एटी टू हो जाएगा हमारा। क्लियर है ये बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात। अब हम बात करते हैं सम ऑफ इवन फैक्टर के अलावा सम ऑफ ऑड फैक्टर को लेकर कि ऑड फैक्टर के सम को हम कैसे कैलकुलेट करें। तो हमने आपसे कहा देखो ऑड के लिए क्या इवन लेना होता है? बिल्कुल भी नहीं लेना होता, इवन को हाथ तक नहीं लगाना होता है, ठीक है। इवन को हाथ तक नहीं लगाएंगे, सिर्फ ऑड में डील करेंगे। ऑड का पावर कहाँ तक है? तीन का पावर दो तक है, यानी शुरुआत हुई होगी तीन का पावर ज़ीरो, फिर तीन का पावर एक और फिर तीन का पावर दो। तो बोलोगे सर नौ तीन बारह और एक कितना आ जाएगा, तेरह। और अगर आप देखोगे तो एक सौ पंचानवे जो है वो बराबर होगा एक सौ बयासी प्लस तेरह के, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी संख्याएं आती हैं। जो कहानी पीछे नंबर ऑफ Factors में चल रहा होता है वही कहानी यहाँ पर सम ऑफ Factors में चल रहा होता है, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी और काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल कह रहा हूँ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हुए होंगे। दो तीन एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, थोड़ा धड़ाधड़ जो है एकदम आंसर देना शुरू कर दीजिए। पहले छोटे एग्जाम्पल से मैं शुरू करता हूँ। मान लीजिए कि मैं कोई संख्या ले रहा हूँ एक सौ आठ और इस एक सौ आठ से मैं आपसे क्या क्या पूछ रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ numberoffactor कितना होगा। फिर दूसरा सवाल मेरा यहाँ पर यह है, नंबर ऑफ इवन फैक्टर कितना होगा। तीसरा सवाल मेरा यहाँ पर यह है, नंबर ऑफ ऑड फैक्टर कितना होगा। चौथा सवाल यहाँ पर यह है, सम ऑफ फैक्टर कितना होगा। पांचवा सवाल यहाँ पर यह है, सम ऑफ इवन फैक्टर कितना होगा। छठा सवाल यहाँ पर यह है, सम ऑफ ऑड फैक्टर कितना होगा। ठीक है, क्लियर ये बात यहाँ पे। ये सभी चीज़ों का हमें क्या करना है, आंसर देना है। बताइए कैसे करेंगे। Sum of even factor, sum of odd factor, सभी सवाल बताइए। छोटू क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है, आंसर दीजिए। ठीक है, आंसर दीजिए। चलिए अब यहाँ पर हम इस सवाल के सभी आंसर्स ढूंढते हैं। सबसे पहली बात नंबरऑफैक्टर, तो इसे 108 का क्या करना होता है, इस 108 का फैक्टर निकालना होता है। 108 की वैल्यू कितनी हो गई, तो मन में देखो 36 का 3 गुना 108 होता है, याद करो, या 12 नवा 108 होता है, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था। या तो 36 का 3 गुना कर लो या 12 का 9 गुना कर लो, सबसे 108 ही आता है। तो बस उसी तरीके से यहाँ पर देखो, तो बोलोगे सर 108, 108 कैसे बना, ठीक है, तो 108 मुझे लगता है 36 का 3 गुना, 36 क्या है तो 6 का स्क्वायर है, और 6 कैसे बना तो 2 इंटू तीन के स्क्वायर से, यानी 2 इंटू तीन के स्क्वायर इंटू तीन, यानी यहाँ हम बोलेंगे सर 2 का स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा 3 का स्क्वायर और 3 का पावर 1, यानी 3 का पावर 3, यानी हम ऐसे भी कह सकते हैं 12 इंटू नौ, बारह नवा एक सौ आठ होता है, कह सकते हो यहाँ पे बारह नवा एक सौ आठ। बारह कैसे बना है तो बारह तीन इंटू चार से बना है, और नौ कैसे बना है तो 3 का स्क्वायर से बना है। ये 2 का स्क्वायर है, इसके जगह पे लिख दिया 3 का पावर 2 और 3 का पावर 1, यानी 3 का पावर 3। अब यहाँ पर एक एक सवाल का अपन आंसर देते चलेंगे। सबसे पहले नंबरऑफैक्टर, तो यहाँ पर तीन इंटू चार नंबरऑफैक्टर कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर 12 हो जाएगा। Number of even factor, even यहाँ पर कितने हैं मेरे भाई, तो इवन वाले केस में इवन का पावर नहीं बढ़ाना होता, वैसे 2 होता है तो 2 लिखते हैं यहाँ पर, और इसके बाद इसमें एक बढ़ा देना होता है, तो यहाँ दो इंटू चार यानी कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। ठीक है, अब अगर मान लीजिए आपको ऑड लिखना है तो 12 में से 8 घटा दोगे तो 4 आ जाएगा, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर बोलोगे सर ऑड में 2 नहीं लेना होता है, सिर्फ 3 लेना होता है, तो 3 में एक बढ़ा दो, 4 हो जाएगा। ठीक, अब हम बात करते हैं सम ऑफ इवन फैक्टर को लेकर। इवन के सम की हम बात करते हैं, तो इवन का हम सम कैसे निकालेंगे, तो इवन का सम निकालने के लिए हम यहाँ पर ये काम करेंगे कि सर देखिए हम इसमें हम कुछ भी नहीं बढ़ाएँगे, 2 का पावर 2 है ना, तो 2 का पावर 2 तक जाएँगे, 2 का पावर 1 लेंगे और 2 का पावर 2 लेंगे। ठीक है, और 3 का पावर 3 है तो क्या लेंगे, 3 का पावर 0, फिर 3 का पावर 1 और फिर 3 का पावर 2 और फिर 3 का पावर 3। ठीक, कोई परेशानी की बात यहाँ पे, इसको जोड़िए ज़रा, तो आप बोलेंगे सर ये 4 और ये 2 कितना हो गया, 6 हो गया, मल्टीप्लाई बाई 9। ठीक है, 3 का क्यूब 27, 27 और यहाँ पर 9 हो गया हमारा 36, 36 और 3 हमारा हो गया 39, 39 और 1 हो गया हमारा 40, यानी टोटल कितना आ जाएगा 240, यानी कितना लिखेंगे तो 240 लिखेंगे।
ठीक, कोई परेशानी की बात यहाँ पे। <clears throat> चलो सम ऑफ इवन फैक्टर की बात करते हैं तो इवन फैक्टर का सम क्या क्या हो गया, यानी इवन फैक्टर के केस में, ठीक है, सॉरी सॉरी यहाँ पर जो है ना, ये जो हमने निकाल दिया है सम ऑफ इवन फैक्टर निकाल दिया है, असल में हमें यहाँ पर टोटल निकालना था। तो यहाँ पर सम ऑफ फैक्टर निकालने के लिए दो का पावर जीरो भी लेंगे, दो का पावर वन भी लेंगे, दो का पावर दो भी लेंगे, पूरा हम यहाँ काउंट करेंगे, हम पूरा लेंगे यहाँ पर, ठीक है, समझिएगा, हम पूरा काउंट करेंगे यहाँ पर। तो पूरा काउंट करेंगे तो बोलेंगे चार दो छः और एक कितना हो गया, सात हो गया यहाँ पर, सत्ताईस नौ छत्तीस, छत्तीस तीन उनतालीस और एक चालीस, यानी सात इंटू चालीस कितना आ जाएगा, तो बोलेंगे सर दो सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक है। यानी टोटल फैक्टर काउंट करने के लिए दो का भी पूरा पावर लिया जाता है, तीन का भी पूरा पावर लिया जाता है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इवन फैक्टर को लेकर, तो यहाँ पर ज़रा इवन की बात कर लो एक बार, देखो सवाल में, तो इवन के केस में दो का पावर ज़ीरो नहीं लेना होता, बस इसमें दो का पावर ज़ीरो मत लो, बाकी ऐसे ले लो। तो दो का पावर एक प्लस दो का पावर दो को गुना करना होगा तीन का पावर ज़ीरो, तीन का पावर एक, तीन का पावर दो, तीन का पावर तीन, यानी यहाँ पर चालीस इंटू चार और दो कितना हो गया छः, ठीक है, तो चार और दो छः, छः इंटू चालीस यानी कितना हो जाएगा, तो दो सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया बात यहाँ पे। अब हम बात करते हैं सम ऑफ ऑड फैक्टर को लेकर। ऑड फैक्टर में क्या होता है, तो ऑड फैक्टर में हम दो के पावर को नहीं काउंट करते, किसको काउंट करते हैं, तो सिर्फ यहाँ पर तीन के पावर को। यानी काउंटिंग शुरू होगी तो कहाँ से होगी, तीन का पावर ज़ीरो प्लस तीन का पावर एक और प्लस तीन का पावर दो, तो बोलेंगे नौ तीन बारह और एक कितना हो जाएगा यहाँ पर, तीन का पावर तीन भी है ना यहाँ पर, तो तीन का पावर तीन भी कंसिडर करो। अब यहाँ पर देखिए ये आपके इस बार का मेंस का क्वेश्चन है और मेंस के क्वेश्चन में क्या बोला गया है, इतना इंटू इतना इंटू इतना इंटू इतना बराबर हमारा इतना के है, तो A B minus C D की वैल्यू पूछी है। चलिए आंसर बताइए। आप बोलेंगे सर बहुत आसान क्वेश्चन है, इसी बार का मेंस का सवाल है ये। अब इस बार का मेंस का क्वेश्चन है तो कैसे करेंगे, बोलेंगे सर देखो कभी भी है ना कोई भी संख्या का फैक्टर वैक्टर बताना हो तो पहले वहां पर हम क्या करते हैं, तो पावर में लिखते हैं, चीज़ों को पावर में लिखना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे आठ सौ सैंतालीस है, ये हमारा किससे कट रहा है, तो ये हमारा सात से कट रहा है, यानी पहले हम इसको फैक्टर में लिखेंगे। तो आठ सौ सैंतालीस को हम कितना लिखेंगे, तो आठ सौ सैंतालीस को हम लिखेंगे सर ये सात से कट रहा है, सात इंटू एक दो एक यानी सात इंटू एक सौ इक्कीस। तो सबसे पहले एट फोर्टी सेवन को लिखो यहाँ पर, आठ सौ सैंतालीस को सात और एक सौ इक्कीस का मतलब क्या होता है, एक ग्यारह का स्क्वायर होता है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा है तीन सौ पिचासी। अब तीन सौ पिचासी को अगर हम देखेंगे यहाँ तो तीन सौ पिचासी को पहले पाँच से करो तो पाँच इंटू पाँच सते पैंतीस और पाँच सते पैंतीस, पाँच इंटू सतहत्तर यानी पाँच इंटू सात इंटू हमारा ग्यारह हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है छः सौ पिचहत्तर। छः सौ पिचहत्तर की अगर हम बात करते हैं तो छः सौ पिचहत्तर हम सीधा इसको पच्चीस से काट सकते हैं, पच्चीस का दो गुना पचास हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, और पच्चीस का सात गुना इतना हो जाएगा यानी सत्ताईस इंटू पच्चीस हो जाएगा। दिख रहा है ना आपको यहाँ पर, ये कितना हो जाएगा सत्ताईस इंटू पच्चीस, पच्चीस को हम पाँच का स्क्वायर और सत्ताईस को हम तीन का क्यूब, तो तीन का क्यूब इंटू पाँच का स्क्वायर हम इसको लिख सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं 3025 को लेकर के 3025 को हम कैसे लिखें, तो 3025 का भी फंडामेंटल हमारे पास पता है। 3025 को हम सीधा का सीधा 25 से भाग करते हैं तो 25 का एक गुना 25 आ जाएगा, बावन, पच्चीस का दो गुना पचास, फिर 25 का एक गुना इतना, यानी एक सौ इक्कीस इंटू पच्चीस, एक सौ इक्कीस इंटू पच्चीस, पच्चीस को पाँच का स्क्वायर और एक सौ इक्कीस को ग्यारह का स्क्वायर, ऐसे हम इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इन सभी वैल्यूज़ को यहाँ लिख दिया। अब यहाँ कहा गया कि देखो इन्हीं सबको गुना करने पे ये इसमें टूटा गया है, तो यदि हम इन सबको गुना करें तो क्या होगा, तो हम यहाँ पर ये बात कहते हैं कि देखो इन सबको गुना करने पे क्या होगा, तो सबसे छोटा पावर पकड़ो तीन है, तो पावर तीन का कितना है, तीन है। फिर उसके बाद पाँच है, तो पाँच का पावर दो, दो चार है, ठीक है। फिर उसके बाद सात है, सात का पावर कितना है, तो एक यहाँ एक यहाँ है, यानी सात का पावर दो है। फिर उसके बाद एक ग्यारह है, दो एक तीन और दो पाँच, यानी टोटल मिलाकर पाँच। सवाल में कंपेयर करोगे तो तीन का पावर ए दे रखा है, यानी ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। यहाँ से देखो ए की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। फिर उसके बाद पाँच का पावर बी दे रखा है, तो यहाँ पर पाँच का पावर बी यानी बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार आ जाएगी। सात का पावर सी है, तो सात का पावर सी है यानी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डी हो जाएगी। और ग्यारह का पावर डी है यानी डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो पाँच हो जाएगी। एक मिनट एक मिनट, यहाँ छोटा सा एक गड़बड़ हो गया। पाँच का पावर पाँच है यहाँ पर, है ना, दो दो चार और एक पाँच, पाँच के कितने पावर हैं, तो पाँच के कुल मिलाकर पाँच के हमारे पास पाँच पावर हैं, ठीक है। यानी बी की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, बी की वैल्यू हमारी पाँच है। अब हम ए बी देखेंगे तो पंद्रह आ जाएगा और सी डी देखेंगे दस आ जाएगा। पंद्रह में से दस गया तो आंसर पाँच आ जाएगा। ये आपके अभी हाल फिलहाल का मेंस का क्वेश्चन था, इसी बार के मेंस का क्वेश्चन था मेरे भाई, ठीक है। चलिए आ जाइए, आज ख़त्म कर देंगे फैक्टर, परेशान मत हो। जो मुझे पढ़ाना था वो मैंने पढ़ा दिया, अब आप लोग सवालों को बड़ी तेज़ी तेज़ी में लगाओगे, ठीक है, मुझे इतना पता है। अब आप देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो यहाँ कहा गया टोटल नंबर ऑफ फैक्टर 1470 का टोटल जितना भी फैक्टर होगा ना, बताइए टोटल नंबर ऑफ फैक्टर बताइए 1470 का कितना आएगा। आप बोलेंगे सर हलवा सवाल है, कोई सवाल है सर बताओ, अभी इतना पढ़ाए हो आप, ठीक है, इतना पढ़ाने के बाद भी अगर हम लोग सही ना करें तो बताओ चुल्लू भर पानी में डूबने वाली अब बात हो जाती है। जीरो के लिए क्या लिखते हैं, तो दो इंटू पाँच लिखते हैं, और एक सौ सैंतालीस साफ तौर पे दिख रहा है सात से भाग होगा, सात इंटू कितना हो जाएगा तो इक्कीस हो जाएगा। बस इन्हीं संख्या को ऊपर लिख दो, क्या परेशानी की बात है, लिख दो यहाँ पर। जैसे मानो दो है तो दो का पावर एक हो जाएगा, ये इक्कीस तीन इंटू सात से बना है तो तीन का पावर एक, पाँच का पावर एक, ठीक है, इसमें एक सात है, इसमें एक सात है, यानी सात का पावर दो है। पूछा गया है मुझे एक बात बताओ, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर पूछा है, तो numberoffactor निकालने के लिए क्या करते हैं, सब में एक बढ़ाकर गुणा करते हैं। एक में एक बढ़ा दो, एक में एक बढ़ा दो, एक में एक बढ़ा दो, दो में एक बढ़ा दो, ये हमारा आंसर आ जाएगा। तीन इंटू दो, छः इंटू दो, बारह इंटू दो कितना हो जाएगा, चौबीस। ऑप्शन नंबर सी कहो ना प्यार है इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत शानदार। आ जाइए नेक्स्ट मेंस का क्वेश्चन आपका एक और बड़ा प्यारा सवाल अगला, ठीक है, और इसी बार के मेंस में पूछा गया सवाल है। देखिए, find the total numberoffactor of छत्तीस सौ। क्या बता देंगे छत्तीस सौ का फैक्टर कितना होता है? सीधा सेकंडों में लिखना सीखिएगा आप। आप बोलिएगा गुरुदेव देखो छत्तीस सौ बराबर, छत्तीस सौ बराबर देखो दो जीरो है तो दो बार दो आ जाएगा और दो बार कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा, आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद छत्तीस कैसे बनता है, छः का स्क्वायर, छः कैसे बनता है, दो इंटू तीन, यानी दो का भी स्क्वायर आएगा और तीन का भी स्क्वायर आएगा। तो दो का स्क्वायर आएगा तो दो का पावर दो था तो दो के पावर को चार कर देगा और इंटू यहाँ तीन का स्क्वायर। एकदम ऐसे फैक्टराइजेशन करते हैं, बच्चों वाला मेथड नहीं लगाते हैं, नहीं तो मेंस नहीं निकाल पाओगे। अब बोला गया है numberoffactor बताने को, तो numberoffactor कैसे बताओगे, पाँच इंटू तीन इंटू तीन यानी पैंतालीस हो जाएगा correct answer. Option number A जो है वो सही उत्तर है। ठीक है, समझ गए, बता दो। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार एक आपके सामने यहाँ पर है। क्या कहा गया इस सवाल में, कहा गया है यदि n की वैल्यू हमारी इतनी है then how many positive factor of n are there. n के कितने फैक्टर हैं, n के कितने फैक्टर टोटल हैं। अब आप मुझे बताओ, आखिरकार आपको यहाँ numberoffactor ही तो बताना है, लेकिन आप numberoffactor नहीं बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट कोई संख्या नहीं दी है। अब डायरेक्ट संख्या नहीं दी है तो आपके मन में ये विचार हो रहा होगा कि हम कैसे बताएं, तो वो हम आपको बताते हैं। जब भी कोई संख्या ऐसी प्लस वाली सीरीज आती है तो उनको कैसे सॉल्व किया जाता है, तो उनमें क्या किया जाता है, जैसे मानो n का पावर कितना है, चार का पावर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, तो कम से कम यहाँ चार का पावर ग्यारह कॉमन लिया जा सकता है ना हर किसी में। इसके पास भी चार का पावर ग्यारह है, इसके पास भी ग्यारह है, इसके पास भी है, तो जितना कॉमन आप ले सकते हो उतना कॉमन ले लो। चार का पावर ग्यारह ले लिया, जब चार का पावर ग्यारह ले लिया तो यहाँ कितना बच गया, वन बच गया। चार के पावर बारह में चार का पावर ग्यारह ले लिया, यानी चार का एक पावर बच गया। जब चार के पावर तेरह में चार का पावर ग्यारह ले लिया तो कितना बच गया, यहाँ पर चार के दो पावर बच गए। चार का पावर चौदह और चार का पावर ग्यारह। दोबारा से बता रहा हूँ, यहाँ पे असल में जो चार है ना वो इवन, अ, यहाँ पर प्राइम फैक्टर प्राइम नंबर नहीं है, तो हमने इसको क्या किया, हमने इसको प्राइम में बदला, यानी चार को हमने दो के पावर में बदला, तो दो का पावर बाईस इंटू पाँच इंटू सत्रह, तेईस इंटू एक इंटू एक, मतलब यहाँ पर आंसर आपका आ जाएगा नाइन्टी टू। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए, तो नंबर ऑफ ऑड फैक्टर बोला गया है। क्या हमने आपको ऑड फैक्टर का नंबर निकालना बताया है, बताइए, बताया है ना। चलिए तो यहाँ पर इसका आंसर दीजिए एक बार कि आप यहाँ पर कितना आंसर देंगे, मतलब बहत्तर सौ है तो बहत्तर सौ के कितने ऑड फैक्टर बनेंगे बताइए। होमवर्क दे दे इस सवाल को या बता दें।
बोलेंगे सर देखो बहत्तर सौ का मतलब क्या होता है, तो देखो बहत्तर सौ के अंदर दो जीरो है, दो जीरो का मतलब एक बार दो इंटू पाँच का पावर दो हो जाएगा। और बहत्तर कैसे आएगा, मंगा लो जल्दी, ठीक है। तो बहत्तर कैसे आता है, छत्तीस का दो गुना, छत्तीस क्या होता है, दो का स्क्वायर इंटू तीन का स्क्वायर, ठीक है, पक्का नहीं होता है ना। छत्तीस किसका स्क्वायर होता है, छः का। छः कैसे बनता है, दो इंटू तीन से, यानी दो का स्क्वायर इंटू तीन का स्क्वायर इंटू पावर दो, यानी दो दो चार और एक पाँच, यानी दो का पावर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तीन का पावर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। पाँच का पावर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। ये हमारा बहत्तर सौ का फैक्टराइजेशन है। और इसमें हमें कहा गया नंबर ऑफ ऑड फैक्टर बताने को कि नंबर ऑफ ऑड फैक्टर क्या है। नंबर ऑफ ऑड फैक्टर हमें बताना है। ऑड फैक्टर कहा गया है तो ऑड में हम दो के पावर को नहीं लेते हैं, बाकी सबको लेते हैं। यानी यहाँ दो था तो इसको तीन बनाएंगे, यहाँ दो था तो तीन बनाएंगे, तो तीन इंटू तीन हमारा नाइन आंसर आएगा ना, ठीक है। तीन इंटू तीन हमारा नाइन आंसर आएगा ना। इवन के केस में क्या करते हैं, पावर को नहीं बढ़ाते हैं, और ऑड के केस में क्या करते हैं, हम यहाँ पर दो के पावर को लेते ही नहीं है, यानी तीन इंटू तीन हमारा नाइन हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दस हज़ार पाँच सौ का हमें क्या बताना है, इवन फैक्टर बताना है। तो दस हज़ार पाँच सौ का इवन फैक्टर कैसे बताएंगे, तो यहाँ दो जीरो है, दो जीरो का मतलब दो का स्क्वायर इंटू पाँच का स्क्वायर है। एक सौ पाँच है, इक्कीस का पाँच गुना, इक्कीस को कैसे लिखते हैं, तो तीन इंटू सात लिखते हैं, इंटू पाँच लिखते हैं। इन सब का एक बार फैक्टराइजेशन लिखो, यहाँ दो का स्क्वायर लिख दोगे, ठीक है, उसके बाद यहाँ तीन का पावर एक लिख दोगे, यहाँ पर कोई परेशानी की बात है, यहाँ पाँच का क्यूब लिख दोगे यहाँ पर, और यहाँ सात का पावर एक लिख दोगे। ये सभी चीज़ों को आपने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि हमें बोला गया है इवन फैक्टर के बारे में, number of even factor, number of even factor कैसे पता करेंगे नंबर ऑफ इवन फैक्टर। तो यहाँ पर इवन में हम नहीं बढ़ाएंगे, दो है तो हम दो रहने देंगे, ठीक है। इवन में हम बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे, ऐसे रहने देंगे, बाकी सबको बढ़ा दो। एक है तो इसको दो कर दो, तीन है तो इसको चार कर दो, एक है तो इसको दो कर दो, बस। चार इंटू दो आठ, आठ इंटू दो सोलह, सोलह इंटू दो हो जाएगा हमारा बत्तीस। करेक्ट आंसर आएगा option number C for Kattappa is the correct answer, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखो सम ऑफ ऑल फैक्टर बोला है वन नाइन सिक्स डबल जीरो का। हमने कहा ठीक है sir one nine six double zero बनाते हैं। देखो वन नाइन सिक्स डबल जीरो कैसे करेंगे, तो सर दो बार जीरो है, यानी दो का स्क्वायर इंटू हो जाएगा पाँच का स्क्वायर। वन नाइन्टी सिक्स जो होता है वो चौदह का स्क्वायर होता है, चौदह का स्क्वायर का मतलब दो इंटू सात का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पावर की काउंटिंग करो, दो का पावर दो यहाँ है, दो का पावर दो यहाँ है, तो इन दो का पावर चार हो जाएगा, ठीक है। पाँच का पावर दो हो जाएगा यहाँ पर, इंटू सात का पावर दो हो जाएगा। इस तरीके से हम लिखेंगे। वन नाइन सिक्स डबल जीरो का जो है।
ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, तो one nine six double zero का हमारा फैक्टराइजेशन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये one nine six double zero का ये फैक्टराइजेशन हो जाएगा, कोई परेशानी की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पे। अब हमें क्या निकालना है, सम निकालना है। हमने कहा सम निकालेंगे। क्या सम हमें ऑड का निकालना है, इवन का निकालना है, किसका निकालना है? तो सम ऑल फैक्टर का निकालना है, जितने भी फैक्टर हैं सबका सम निकालना है। दो का पावर चार तक है, यानी दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार लिखेंगे। पाँच का पावर दो है तो बोलेंगे सर पाँच का पावर जीरो, पाँच का पावर एक, पाँच का पावर दो हो जाएगा। सात का पावर दो है तो हम लिखेंगे सात का पावर जीरो, सात का पावर एक, सात का पावर दो। ओवरऑल हम सब कुछ लिखेंगे यहाँ पे। यहाँ बोलेंगे सर दो का पावर चार सोलह, सोलह और आठ कितना हो गया तो चौबीस, चौबीस और चार हो गया अट्ठाईस, दो तीस और एक इकतीस हो गया तो इकतीस लिख दीजिए। ठीक है, दो का बैटरी की थोड़ी सी इशू है, थोड़ा सा जो है आप लोग कोऑपरेट कर लीजिएगा। ठीक है, राइट नाउ थोड़ा सा इशू आ रहा है बैटरी का, वो कोऑपरेट कर लीजिएगा थोड़ा सा आप लोग। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ हमसे कहा गया। इस क्वेश्चन में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। 196 चौदह का स्क्वायर था, यानी दो इंटू सात का स्क्वायर, यानी दो का भी पावर दो आएगा, सात का भी पावर दो आएगा, और दो जीरो हैं तो यानी इसके चलते भी दो का पावर दो आएगा, यानी कुल मिलाकर दो के चार पावर हो जाएंगे, पाँच के दो पावर हो जाएंगे, सात के इतने हो जाएंगे। सम ऑफ ऑल फैक्टर बोला था तो यानी दो का पावर जीरो से लेकर चार तक जाएंगे, पाँच का पावर जीरो से लेकर दो तक जाएंगे, सात का पावर इतना लेकर जाएंगे, सबको जोड़ेंगे, गुना करेंगे और गुना करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा five four triple seven is the correct answer. Next question की यहाँ हम बात करते हैं तो अगले सवाल को ज़रा देखिए। अगला सवाल में कहा गया sum of odd divisor of इतना, यानी इसके ऑड फैक्टर निकालने हैं, और ऑड फैक्टर निकालने के केस में हम यहाँ पर इवन के पावर को नहीं काउंट करते हैं। तो ये सवाल आप लोगों के लिए होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर नौ, ये दोनों क्वेश्चन है। आज ये अब एक नया सवाल है यहाँ पर, प्रोडक्ट ऑफ ऑल फैक्टर, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। कैसे लिखेंगे ये मैंने आपको शुरू में नहीं बताया, और रीज़न ये था मैं चाहता था कि ये चीज़ मैं आपको लास्ट में बताऊं ताकि आपको ये अलग से याद रहे। जैसे मान लीजिए कि मैंने कहा छः नाम का कोई संख्या है, इसके टोटल कितने फैक्टर होते हैं, तो इसके टोटल होते हैं, पहला एक से भी डिविजिबल है, दो से भी है, तीन से भी है और छः से भी है, यानी इसके जितने भी फैक्टर हैं उनको मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, तो छः इंटू तीन अट्ठारह दूनी छत्तीस, यानी टोटल प्रोडक्ट जो आएगा ऑफ ऑल फैक्टर की, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो बोलोगे sir product of all factor का जो आएगा वो हमारा छत्तीस आएगा। कितना आ जाएगा, तो छत्तीस आ जाएगा। टोटल कितना आएगा, तो छत्तीस आएगा यहाँ पे। अब इसी प्रोडक्ट ऑफ ऑल फैक्टर को हम यहाँ कैसे लिख सकते हैं, क्या जीवन भर ऐसे करेंगे? नहीं करेंगे।
इसको करने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले छः होता है, छः को लिखना होता है। छः कैसे बना, तो दो इंटू तीन से बना। कैसे बना, दो इंटू तीन से। फिर हमें क्या करना होता है, इसका नंबरोffactor निकालना होता है। नंबरोffactor इसमें एक बढ़ा दो, इसमें एक बढ़ा दो, यानी कितने फैक्टर आ गए, चार आ गए। अब हमें यहाँ जब प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर लिखना होगा ना, तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर लिखने के लिए पता है हम क्या करेंगे, ये जो संख्या है तो उस संख्या को हम लिखेंगे और उसके पावर में ये फॉर्मूला लगाएंगे, numberoffactor by two, numberoffactor by two यानी छः का पावर चार बटे दो, और चार बटे दो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर चार बटे दो यानी छः का स्क्वायर हो जाएगा, और छः का स्क्वायर कितना आता है, छत्तीस आता है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं, ये भी आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर आपने उस संख्या के पावर में आधा क्यों किया, तो हम आपको बताते हैं। असल में अगर आप देखेंगे यहाँ पर ना, तो यहाँ पर छः के कितने पेयर बन रहे हैं आप वो देखिए। तो एक को छः के साथ गुना करेंगे तो भी छः मिलता है, दो को तीन के साथ गुना करेंगे तो भी छः मिलता है, यानी टोटल छः के कितने पेयर बनते हैं, दो बनते हैं। बस इसी तरीके को लिखने के लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, नंबरोffactor निकालकर आधा कर देते हैं कि इसके जितने फैक्टर होते हैं ना उसका आधा पेयर बनता है। जैसे दस फैक्टर हैं तो पाँच पेयर बनेगा, बीस फैक्टर है तो दस पेयर बनेगा, ठीक है। जैसे मानो अगर इस छः के हैं ना दस फैक्टर बनेंगे यहाँ, तो दस फैक्टर बनेंगे, यानी यहाँ पर पांच जोड़ी बनेगी, और पांच जोड़ी ऐसी बनेगी जिनको गुना करने पर छः आएगा। एक और एग्जाम्पल हम आपको लेके दिखाते हैं। मान लीजिए कि आपके मन में इच्छा हो रही होगी एक सौ आठ को लेकर, तो चलिए पहले जानते हैं एक सौ या बहत्तर को लेकर। तो सबसे पहले देखते हैं बहत्तर कैसे बनता है। तो बहत्तर के कौन-कौन से फैक्टर होते हैं ज़रा एक बार हम सब देखते हैं यहाँ कुल मिलाकर। तो बहत्तर हमारा एक से भी जाता है, दो से भी जाता है, तीन से भी जाता है, चार से भी जाता है, ठीक, छः से भी जाता है, आठ से भी जाता है, नौ से भी जाता है, बारह से भी जाता है, ठीक है, अठारह से जाता है, चौबीस से जाता है, और यहाँ पर छत्तीस से जाता है, और यहाँ बहत्तर से जाता है। अब मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ कि मुझे इन सभी फैक्टर का प्रोडक्ट बताओ। प्रैक्टिकली इनको गुना करना बड़ा मुश्किल सा हो जाएगा और एग्जामिनर कभी नहीं चाहता है कि आप इनको गुना करके आंसर दो। तो असल में इनको लिखने का तरीका क्या होता है, तो हम बोलते हैं प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर बराबर ये जो संख्या है यानी कितना है बहत्तर, ये संख्या कितना है बहत्तर है, इसके टोटल कितने फैक्टर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह है ना। तो जितने भी फैक्टर हैं उसका आधा कर दो, यानी बारह का आधा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। बोलोगे सर बहत्तर छः बार कैसे बना बताइए, तो एक इंटू बहत्तर बहत्तर है, दो इंटू छत्तीस बहत्तर है, तीन इंटू चौबीस बहत्तर है, चार इंटू अठारह बहत्तर है, छः इंटू बारह बहत्तर है, नौ इंटू इतना बहत्तर है, यानी टोटल देखो तो तीन पेयर नीचे तीन पेयर ऊपर, यानी छः फैक्टर बन गए।
कितने हो गए? तो टोटल छः फैक्टर बन गए। इसीलिए यहाँ पर इसके पावर को हम कितना लिखते हैं? छः लिखते हैं। समझ में आ गया? तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जितने भी नंबरoffactor होते हैं उसका क्या कर दिया जाता है? आधा। तो अगर हम यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ ऑल फैक्टर निकालना चाह रहे हैं 544 का, तो सबसे पहले 544 के numberoffactor निकालने पड़ेंगे कि इसके टोटल कितने फैक्टर बनते हैं। ठीक है, समझ में आ गया बात यहाँ पे कि numberoffactor इसके कितने बनते हैं। तो पहले 544 का फैक्टराइजेशन करो। ये आपको दिख रहा है कि 4 से जाएगा तो बोलोगे हाँ सर चार इंटू चार एकम चार चौदह आ गया, तो चार का तीन गुना बारह, चार छः चौबीस, फिर चार इंटू एक सौ छत्तीस है तो चार इंटू यहाँ पर हो जाएगा चार का तीन गुना बारह, चार चौके सोलह, चार इंटू चार इंटू चौंतीस, यानी चार को क्या लिखोगे तो दो का स्क्वायर, ये दो का स्क्वायर है, ये दो का स्क्वायर है और इसमें एक दो है, यानी दो कितनी बार आ जाएगा? पाँच बार आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ एक बार सत्रह आ जाएगा। कुल मिलाकर ऐसा कहानी होगा। ठीक है, फैक्टराइजेशन आप यहाँ देख लो। numberoffactor निकालोगे तो क्या हो जाएगा? तो बोलोगे numberoffactor हो जाएगा छः और इंटू यहाँ पर दो, यानी numberoffactor कितना हो जाएगा? बारह। टोटल numberoffactor कितना हो जाएगा? तो बोलोगे सर बारह हो जाएगा। अब हमें बताना है यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर, तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर बताने के लिए क्या करेंगे, 544 में कितना पावर लगाएँगे, तो numberoffactor का आधा यानी बारह का आधा कितना हो जाएगा? छः, यानी 544 का power छः। Option number D for Devsena is the correct answer. समझ में आ गया बात यहाँ पे। कभी भी है ना, जितने numberoffactor होते हैं उनका आधा किया जाता है। ठीक, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सेम तरीके से बोला गया 1800 के टोटल प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर बताने को, तो बोलेंगे ठीक है सर 1800 का प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कैसे बताएँगे, तो 1800 का निर्माण कैसे है, दो जीरो है यानी पावर दो दो बार आएगा और पाँच भी दो बार आएगा। 18 का मतलब तीन का स्क्वायर, देखो अठारह, अ, नौ का दो गुना है, ठीक है, यानी नौ का दो गुना है, नौ का दो गुना है यानी दो आएगा एक बार और तीन आएगा कितनी बार, दो बार, तो दो और एक कितना हो जाएगा, तीन पावर हो जाएगा, तीन कितनी बार आ जाएगा, दो बार आ जाएगा, पाँच कितनी बार आ जाएगा, दो बार आ जाएगा। फैक्टराइजेशन कर दिया 1800 का, तो बोलेंगे हाँ गुरुदेव कर दिया। अब बात करते हैं यहाँ पर नंबरoffactor को लेकर, नंबरoffactor को लेकर, तो चार इंटू तीन बारह, बारह इंटू तीन कितना हो जाएगा, छत्तीस। numberoffactor कितना हो गया, तो बोलोगे छत्तीस। तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कितना आ जाएगा, तो बोलोगे सर प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर का मतलब ये जो संख्या है इसमें इसका पावर आधा कर दो, छत्तीस का पावर आधा यानी अठारह, तो अठारह सौ का पावर आधा, ऑप्शन नंबर ए जो आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर, करेक्ट आंसर आ जाएगा। समझे? तो कभी भी प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर बताना हो तो क्या करते हैं, numberoffactor निकालते हैं और उसमें क्या करते हैं, पावर को आधा करते हैं। ठीक है, चलिए क्लियर है।
आ जाइए, लास्ट क्वेश्चन है आपके शीट का, मेंस का क्वेश्चन है ये, इसको देखिए। ठीक, कहा गया find the number of prime factor in the product इतना, इसमें टोटल कितने प्राइम फैक्टर बनेंगे आप मुझे यहाँ पर ये बता दो। ठीक है, तो यहाँ पर हम बोलेंगे यार सबसे पहले तो प्राइम में तोड़ो, तीस है तो तीस को कैसे लिखोगे, तो बोलोगे सर तीस को छः का पाँच गुना, छः को कैसे लिखेंगे तो दो इंटू तीन छः, छः इंटू पाँच तीस हो जाएगा, और पावर कितना है तो पाँच गुना है। चौबीस है तो चौबीस का मतलब आठ इंटू तीन हो जाएगा, आठ कैसे लिखते हैं तो दो का क्यूब हो जाएगा और यहाँ इंटू तीन हो जाएगा और पावर पाँच हो जाएगा। सीधा प्राइम में शुरू में तोड़ना शुरू करो, जितना प्राइम में तोड़ोगे उतना यहाँ पर ये जो है उतना हमारा यहाँ पर जो है फायदा होगा। तो तीस को हमने कैसे लिखा, छः इंटू पाँच, दो इंटू तीन इंटू पाँच, चौबीस को कैसे लिखा, आठ इंटू तीन, यानी यहाँ पर जो है वो पाँच आ रहा है। दो का पावर पाँच यहाँ है और यहाँ दो का पावर कितना है पंद्रह है, तो दो का पावर पाँच और दो का पावर पंद्रह यानी दो का पावर कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। तीन का पावर पाँच है और तीन का पावर पाँच यानी कुल मिलाकर तीन का पावर दस हो जाएगा। पाँच का पावर पाँच है और कहीं पाँच का पावर नहीं है, इतना हो जाएगा। पर नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर बोला गया ना कि नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर कितना होंगे, यानी इन सबको जोड़ दो यहाँ पर, तो बीस दस तीस तीस और पाँच पैंतीस, यानी प्राइम फैक्टर का मतलब ये थोड़ा डिफरेंट सवाल है, ये नंबरoffactor नहीं है, ये numberoffactor नहीं है, यहाँ पर शब्द में बोला गया है number of prime factor, prime factor यानी देखो एक होता है नंबरoffactor और एक होता है नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर। अगर नंबरoffactor पूछे तो पावर में एक बढ़ाकर गुना कर दिया जाता है, समझना मेरी बात को, पावर में एक बढ़ाकर गुना कर दिया जाता है। और नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर बोले यानी ये जो प्राइम संख्याएं हैं इसके कितने पावर टोटल लगे हुए हैं, इसके कितने पावर लगे हुए हैं, तो 20 प्लस 10 प्लस 5 यानी टोटल 35 है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, 35 आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एक थोड़ा सा फर्क हो जाता है। नंबरoffactor बोलता है तो पावर में एक एक बढ़ाकर गुना कर देते हैं, नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर बोलता है यानी हमसे ये कहना चाहता है कि तुम्हारे जितने प्राइम नंबर हैं वो कितनी बार आए हैं, तो 20 10 और 5 यानी 35 प्राइम फैक्टर्स हैं इसके। ठीक है, मतलब कितने प्राइम फैक्टर, देखो एक होता है ऑड फैक्टर, एक होता है इवन फैक्टर, एक होता है प्राइम फैक्टर। तो प्राइम फैक्टर की काउंटिंग करनी है तो यहाँ जितने भी प्राइम नंबर हैं उनके पावर को काउंट कर दो, वही होता है प्राइम फैक्टर की काउंटिंग। ठीक है, वही होता है प्राइम फैक्टर की काउंटिंग। नंबरoffactor आप निकाल लेते हैं, इवन भी निकाल लेते हैं, ऑड भी निकाल लेते हैं, प्राइम निकालना होता है तो इनका जो पावर लगा होता है बस उनको जोड़ दो, वही आंसर आ जाएगा। थोड़ा मैं डिटेल में लिख दे रहा हूँ, कल के दिन कोई क्लास नोट्स पढ़ेगा तो उसको समझ में आ जाएगा हमने किया क्या है। ठीक, अब आपका देखो एक तरीके से तो इतने ही क्वेश्चन आपके फैक्टर से बनते हैं मेंस में, क्योंकि राइट नाउ अब इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता मेंस में। ठीक है, फैक्टर से सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके एसएससी में पूछा जा रहा है वो डिविजिबिलिटी और रिमाइंडर पे पूछा जा रहा है। तो अगर हमें पढ़ना ही है number system को आठ घंटे में, दस घंटे में, बारह घंटे में, तो हम ज़्यादा फोकस क्यों ना रिमाइंडर और डिविजिबिलिटी पे करें, क्यों हम ज़्यादा फोकस यहाँ पर जो है वो इस पर करें।
ठीक है। तो यूनिट डिजिट एक क्लास में मैंने खत्म करा दी, फैक्टर भी आपका खत्म हो गया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे, तो नेक्स्ट क्लास में हम रिमाइंडर पढ़ेंगे और फिर डिविजिबिलिटी। Number of zero जो है उससे एक भी सवाल नहीं आया है पिछले तीन सालों के मेंस में, आगे भी क्वेश्चन उससे नहीं आने वाला है, ठीक है। तो इसलिए वो पढ़ना बेकार होगा। यहाँ पे हम जो पढ़ेंगे वो अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे डिविजिबिलिटी और रिमाइंडर, क्योंकि इनसे सवाल ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, इनको हमें नहीं छोड़ना है। और प्राइम नंबर यानी फैक्टर से जितने क्वेश्चंस पूछे जाते थे वो सारा मैंने करा दिया। Number of factor, sum of factor, number of even factor, sum of even factor, जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस थे, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे कल की क्लास में। और कल चलिए तो मन लगाकर पढ़िए, खुश रहिए, मस्त रहिए। Love you all, take care, bye, ठीक है।